महानायक स्वर्गीय lokendra singh ji kalvi के पुत्र ठाकुर भवानी सिंह kalvi आज सीकर जिले के लोसल कस्बे में पधारे, जहां नरुका महल में आसपास के गांवों से आए राजपूत समाज के प्रबुद्ध लोगों ने उनका स्वागत किया। आपको बता दें, ठाकुर भवानी सिंह जी kalvi जिले के भगतपुरा गांव में ठाकुर सुमेर सिंह जी के निधन पर शोक प्रकट करने पधारे थे। भगतपुरा के बाद वे लोसल कस्बे में नारायण सिंह जी नरुका के नवनिर्मित महल पहुंचे, जहां लोसल, राजपुरा, बिराना, चिड़ासरा आदि आसपास के गांवों के कई समाज बंधु उनसे मिले और उन्हें साफा और मालाएं पहनाकर उनका स्वागत किया। इस अवसर पर kalvi ने समाज बंधुओं से कई राजनीतिक और सामाजिक मुद्दों पर चर्चा की। kalvi ने EWS आरक्षण को बढ़ाने की मांग करने और इसमें रही विसंगतियों पर समाज बंधुओं को जागरूक किया। Shaurya Garjana टीम से चर्चा करते हुए kalvi ने लोसल कस्बे की यात्रा पर अपने विचार व्यक्त किए।
आज बहुत सौभाग्य हमारे वास्ते अटे लोसल हाजिर हुयो और समाज रा सब लोगों मैंने बहुत प्रेम और आशीर्वाद मिलियो और अटे मार्गदर्शन रे वास्ते हाजिर हुयो कि भाई सब लोगों पूछण आगे री दिशा कहीं चुननी चाहिए। इन हिसाब और सबारे प्रेम और आभार रे वास्ते बहुत आभारी सबारों। जय माता दी।